Hello everyone आज हम MS Word के बारे में बात करेंगे इस पहले वीडियो में हमने MS Word की विशेष्थां के बारे में और MS Word क्या होता है कि उसके बारे में बात की थी आज हम MS Word के जो home screen होती है और उसके क्या tools होते हैं और क्या उसके जो जैनिल्स होते हैं क्या काम करते हैं उसके बारे में बात करेंगे हम जब MS Office का बटन होता है उसको ओन करने पर चलाने पर हम MS Word राप्त होता है MS Word को जब हम खोलते हैं तो हम स्लाइड में देख रहा है वो स्क्रीन हमें राप्त होती है इस स्क्रीन में सबसे पहले हम देखते हैं सबसे उपर Quick Access Toolbar Quick Access Toolbar के अंतरकत किसी भी कमांड या किसी जगे पर तुरंट पहुंशने के लिए हम वहाँ पर Shortcut की का उप्योग कर सकते हैं एसी कमांड जिसका उप्योग हम ज्यादा करते हैं उस कमांड को उसमें एड़ करने के बाद में आप जब भी उस Quick Access Toolbar से खोलेंगे तो सिधा उस कमांड के द्वारा उस जगे पहुंश पाएंगे यह आपको अलग-लग कमांड देनी पड़ेगी और इसमें हम Shortcut की के रूप में उसको अपना सकते हैं तो इसके जारा इस वर्ड में काम करते हुए थोड़ी समय की बचत होती है हम काम को Speed से कर सकते हैं इसके अलाबा जो उपर दिख रहा है Title Bar जो सबसे उपर का एक एरिया होता है जिसमें जब हम किसी फाइल में काम कर रहे होते हैं तो फाइल अगर आप हम उसको Save नहीं करते हैं तो वो यह फिर कोई नाम नहीं देते हैं तो वो Default रूप में Document 1, Document 2 के रूप में हमें दिखाई देगी और जब हम उसको Save करेंगे या Save As करेंगे तो वो फाइल कि नाम से दिखाई देगी और इसके अलबा टाइटल बार में राइट साइड में तीन बटन होते हैं जिनके द्वारा हम Minimize, Maximize और Close कर सकते हैं बड़ा करना चोटा करना और पेज को पंद करना तो यह सब तीनों बाते इस टाइटल बार के जो राइट साइड में तिंक बटन होते हैं उनके द्वारा होती है फिर इसके बाद में हम बात करते हैं रूलर की रूलर एरिया जो पेज होता है उस पेज के उपर और बाइन तरफ एक स्कैल के रूप में दिखे दे रहा है जिसमें संख्या लिखे होई एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दस तो इसके द्वारा हम पेज में Margin को Set करते हैं Margin मतलब हम कहां से लिखना स्टार्ट करेंगे पेज को सुन्दर दिखने के लिए कहां से लिखना स्टार्ट करना चाहिए कितनी जगे उपर निच्छे दायबाइं हम छोड़ेंगे यह सब चीजे हम इस रूलर बार के अंतर के फिलर सकते हैं फिर आता है रीबन साझ के ऊत्राई जाता है जब हम इंसेट खोलते इसरिक करना की लिखना थे का हुए और रिबन से रिखना से लिखना किक्सा soothing के अनरा के week rank अब हम बात करते हैं मैनु बार की मैनु बार इस रिबन के उपर ही जो हम मैनु दिख रहे हैं फाइल, हॉम, इंसर्ट, पेज लियाउट, रेफरेंस, मैलिंग, रिव्यू व्यू ये सब मैनु बार के ला रहे हैं तो मैनु बार के अंतर्गत विविविन ये था वन्यचे , विविन विवू उस जो तरीकों से देखने रहा हैं एूं अलग capable मैं करेंगे स्टेटसबार, टेक्स्ठ एरिया के बिल्कुल नीचे वाला क्षित्र होता है, जो लिए पत्ली नीचे दिखाई दे रही है अब आता है स्क्रोल बार इस पेज के राइट साइड में करने के लिए माूस के द्वारा हम उसको स्क्रोल करते हैं या मेजिचे द्वारा स्क्रोल करते हैं तो इसमें हम page को उपर नीचे जितने भी page दिमें हमने काम किया है कर रहे हैं उनको आगे पिछे करके उपर नीचे करके देख सकते हैं तो scrollbar area होता है इसके लगाँ text area होता है जो 20 में हम जिस page पे लिखते हैं margin चोड़ने के बाद में और text area कहलाता है यह सबसे बड़ा और मत्यपाग होता है इसमें हम लिखते हैं तो यह सब बातें इसके अंतरगत आती हैं इंसर्ट टेप के अंतरगत को साथ ग्रुप होते हैं इन्हें हम इसमें जो स्क्रीन है इसमें देख सकते हैं पेजेज, टेबल्स, इलस्टेशन, लिंक, हेडर & फूटर, टेक्स्ट और सिंबोल्स इंसर्ट का काम कोई भी चीज किसी पेज में नई चीज जोडने के लिए किया जाता है और नई चीज काम सी? पेजेज जोडने के लिए टेबल कोई एड करनी है उसके लिए इलस्टेशन देना है, लिंक्स देना है कोई भी किसी भी वेबसाइड के समदित, हेडर & फूटर हमें तयार करना उसमें कोई भी हेडिंग्स डालनी है और टेक्स और सिंबोल के समदित हम इसमें इंसर्ट कर सकते हैं पेज में जिसमें हम काम कर रहे हैं तो इसमें जो पेज गुरूप जो सबसे पहले हमें दिख रहा है लेफ्ट साइड में पेजेज उसमें कावर पेज, ब्लेंक पेज, ब्रेक पेज तो इसके अंतरगत हम cover page किसी भी document को के ऊपर काम कर तो इसको हम cover page लगा सकते हैं इसके थूफ blank page उसमें और नाया चोड़ ना है निचे की तरफ जिसके आप काम करना हो तो आप उसको blank page के थूफ काम कर सकते हैं और ब्रेक कर सकते हैं page को, हम विबिन पेजें के टुकुड़े कर सकते हैं, बड़े page को छोटा करके उसको एक हाकर्षेक बना सकते हैं दूसरा आता है tables, tables के अंतरकत हम विबिन जो tables हैं, उनको हम उसमें बना सकते हैं जो page में table बना सकते हैं, जिसमें जितनी भी line हैं हम जो row और column बनाना चाहाएं, बना सकते हैं, उसमें हम draw कर सकते हैं फिर आता है illustration, हमें कोई इसमें page डालना है, sorry picture डालना है, कोई clip art डालनी है, कोई snapshot डालने है, smart art करना है, कुछ art का काम करना है, उसमें chart और VPN पर करके जो graphs होगे रहे हो डालनी है, या फिर इसको screenshot लगाना है, उसमें page में add करने के लिए, तो हम illustration command के थूँ हम ये काम कर सकते हैं इसके अलावा, जो हम links के बात करें, तो उसमें कोई भी जो hyper links वगेरा होते हैं, जो website के आप सकते हैं, या फिर किसी भी निशे वस्तु के जो links होते हैं, वो भी इसमें हम इस links के थूँ एड़ कर सकते हैं, bookmarks भी add कर सकते हैं, और cross reference भी इसमें add कर सकते हैं, साथ ही साथ हम विपिन जो header and footer, जब हम page पे काम करते हैं, तो उसका head जो उपरीक शत्र होता है, और footer जो की निचे वाला शत्र होता है, उनको हम insert करके, वहाँ पर header footer में, कोई भी हमारे जिस पे हम काम करें, जिसके लिए काम करें, उसका logo, photos, या फिर अपना नाम, किसी संस्तान का नाम आधी insert कर सकते हैं, header footer के अंतरकत, page को आकाशक बनाया जाता है, और इसके लावा page number भी हम, इस page number के through, उसमें डाल सकते हैं, तो ये सब जो commands है, प्रिशेस्ता है, वो insert के through, जो हम प्राइज, अब बात करते हैं, ये हम page layout की, Microsoft Word में, page layout हम, किसी भी page का layout, मतलब उसमें, उस page की theme, उसका setup, उसमें color, border, अक्षरों का बीच में गेप, प्लाइनों के बीच में गेप, horizontal और vertical गेप, उसका arrangement, ये सब चीजें हम page layout के अंतरकत करते हैं, तो इसमें कुछ groups हैं, जिने हम themes, page setup, page background, paragraph और arrange नाम से जानते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, themes की जो, उपर साइड में, लेफ्ट साइड में, जिसका option दे रखा है, themes, word document पर apply किया जा सकता है, word में पहले से कही themes होती है, प्रते एक theme में font, font style, अलग-लग तरह से set होती है, हम अपनी आफशकता के अनुसार में theme का चुनाव कर सकते हैं, और उस theme को अपनी जरुवत के हिसाब से modify भी कर सकते हैं, फिर आता है page setup, page setup के इंतरकत उसका margin निकालना कि किस-किस area में हम काम करेंगे, तो हम जो page setup है, उसके इंतरकत उस page का margin कर सकते हैं, कि अतना जो text area होगा, वो क्या होगा, फिर orientation, मतलब page को हमें खडा रखना या landscape करना है, मतलब horizontal करना है, या portrait करना है, या landscape करना है, वो कर सकते पेज की size, legal size में A4, A5, A3, कि size में page को रखना है, तो वो page size हम अगरा कर सकते हैं, और उसमें column और row अगरा भी बना सकते हैं, इसके अलावा page background की बात करें, तो page background में सबसे पहले हम watermark, page के color की, page के border, आधि के बारे में हम edit कर सकते हैं, नई चीजें इसमें साथ में जोड सकते हैं, तो जैसे page का color पूरा जो background है, उसका color change करना, उसका border बनाना page का, उसके उपर कोई watermark बनाना, तो यह हम इस page background है, page layout के अंतरकत, तो हम उसमें कर सकते हैं, फिर आता है indent, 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 जो होता है, वो, हम spacing set करते हैं, इसके अंतरकत, हम spacing को set करते हैं, तो indent, हम जो काम करते हैं, उसमें जो सब्द होते हैं, जिस page पे, उनको left या right side में कितना gap देना है, उनके बीच में कितना gap रखना है, बाहर की तरफ कितना gap रखना है, वो सब indent के तुरू हम कर सकते हैं, spacing के तुरू हम उपर वाली लाइन और निचे वाली लाइन के बीच में gap कर सकते हैं, particular paragraph में, तो इस paragraph के अंदरकत, indent और spacing दोनों काम किया जाता है, फिर आता है, arrange, arrange group का इस्तमाल, word document में insert graphics को arrange करने के लिए किया जाता है, हम इस group में मुझूद कमांड के द्वारा picture की position, उसका alignment, grouping आधी की setting कर सकते हैं, इसके लावा word वायर्पिंग की setting भी arrange group से की जाती है, मतलब जो भी हम graphics, जो हमने clip art के द्वारा, जो हमने photos वगेरा इसमें लगाए हैं, तो उनको arrange किया जाता है, उनको, उनको, उनकी position, उनका alignment, उनकी मतलब कैसे grouping करना, ये सब चीजे, arrangement, कमांड के through हम कर सकते हैं, अब बात करते हैं हम reference की, reference, MS Word की एक special feature है, reference में एकुल 6 group होते हैं, इन 6 group में जैसे table of content, footnot, citation and bibliography, captions, index और table of authorities, option होते हैं, reference का जो मुख्य काम होता है, उस काम में हम जो paper होता है, उसके संदर्ब की बात करते हैं, paper में जो हम विभिन उप्योग कर रहे हैं, जिन विशे वस्तु का, उनका संदर्ब होता है, तो जैसे हम पहले, इसका जो पहला option बात करें, table of content है, इसमें, word document में आसानी से table of contents यानि index बना सकते हैं, और ये विशे सुची, clickable होती है, मतलब हम जिस particular lesson को पढ़ना चाते हैं, बस उस पर click कर दीजी, और आप सिधे उस lesson पर पहुँच जाएंगे, तो हम ऐसी table जो हम बनाते हैं, जो किताबों में, जैसे पहले page पर table होती है, इस page number पर ये lesson है, तो वो table तयार कर लेते हैं, word document बढ़ा होने पर उसकी table तयार करके, उसके lesson की table तयार करके, या फिर उसके heading की table तयार करके, हम उसको table of content में तयार कर सकते हैं, और उस page number को डालने पर सिधे हम उस lesson तक पहुँच सकते हैं, फिर इसके बाद में आता है footnote, footnote बारा हम अपने document में अतरिक्त जानकारी या supplement जोड सकते हैं, जो हमारे इस document को और विश्वस्नी बनाता है, footnote मतलब उस document के बार में कोई information हमें देनी है, तो उस footnote के थूँच हम कोई भी information निचे दे सकते हैं, जिससे की हमारा वो page होता है, वो और विश्वस्नी और आकरशक बनता है, कि यह information कहां से लिए और कहां से add क है, फिर आता है citation bibliography, मतलब संदर्ब देना और ग्रंथ सुची तयार करना, तो संदर्ब देना मतलब हम कोई भी काम कर रहे हैं, उसमें कोई reference दे सकते हैं, उद्धरन लगा सकते हैं, और उद्धरन को हमें वो अलग से चिनित करता है, और इसके लावा जो ग्रंथ सुची हो अगर और जो भी काम होते हैं, उनकी अपनी अपनी शेलिया होती है, तो हम अपनी इंडियान शेली में काम कर रहे हैं, या USA की APA शेली में काम कर रहे हैं, हम शेलियों का उप्योग भी इसमें कर सकते हैं, और इसके लावा जो caption option होता है, तो caption में हम जो image होती है, उनको हम इ से आई और उसका क्या सूचना है उसके बारे में उसकी इन्फोर्मेशन उसमें लगा सकते हैं उसमें उसके table of figures भी बना सकते हैं मतलब कौन-कौन सी आपने किस-किस page पे कौन-कौन सी picture को डाला है उस page के उपर set किया है उसकी हम index त्यार कर सकते हैं जिससे की सीधा हम उस image तक पाएं और image के बारे में सूचना भी हमें प्राप्त हो पाएं फिर आता है context, sorry index, index होता है जिसमें एक पन्ने या topic के लिए index बना सकते हैं जिससे हम list of topics भी कह सकते हैं मतलब किसी particular page के लिए, किसी wishes page के लिए हम index त्यार करते हैं फिर आता है table of authorities, हमने document में जो authorities बनाते हैं मतलब जिन स्रोतों का हमने सहारा लिया है उस document को बनाने के लिए किसी हम को research का काम कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं लिख रहे हैं तो हमने जिस जिस विशेवस्तू का उपयोग किया है उन सभी के बारे में information table of authority से हम दे सकते हैं उससे हम एक सूची बना सकते हैं जिससे open करने पर सिधा हमें पता चल जाएगा कि कौन को कि उस page पे था हम उस बात को लिख नहीं सकते हैं तो अलग से उसकी table तेयार करके उसको बना सकते हैं जिससे कि हम आने वाले समय में जब भी उसकी आफसकता होती है यह जो उद्धरण है यह रेफरेंस कहां से आया तो हम उस table of authority से उसको निकाल सकते हैं और उसको page पर सकते हैं कि मैलिंग की मैलिंग पेब जब हम Microsoft Word में मैलिंग का यूज करते हैं तो इसके अंतरगत हम किसी विशेस कायरे को हम किसी विबिन लोगों के पास बेजना है हमारे जो कायरे हैं तो उस बेजने के लिए हम मैलिंग टेप का उप्योग करते हैं मुख्य रूप से इसका काम यह होता है इसके अलावा इसमें कुछ options होते हैं जैसे है create, write and insert, fields, review results और finish तो हम अब इनके बारे में एक एक बाद करते हैं जो create option होता है क्रियेट में हम डोकुमेंट में envelopes और labels बना सकते हैं जैसे mailing address, labels, file for फिर start mail merge option आता है जिसमें इस group द्वारा mail merge की process शुरू होती है और हम यहां से mail बेजना चाहते हैं उन्हें जोड सकते हैं यानि research list list create कर सकते हैं edit कर सकते हैं और delete कर सकते हैं फिर option होता है write and insert fields जब हम उपर के जो दोनों group का काम खट्म कर लेते हैं तब इस group का काम आता है जब हम create और start mailing merge का का समाप्त हो जाता है फिर हम write और insert fields का काम आता है जिसके अंतरगत हम अपने mail में extra field insert कर सकते हैं किसी विशेश mailing address को ब्लाब कर सकते हैं और greeting lines को जोड़ सकते हैं और हम अपने कारे में protect के लिए अलग लग कर सकते हैं तो इन चीजों का हम काम write and insert fields में करते हैं फिर preview results जब हम हमारी mail merge का का कारे पूरा हो जाता है तो हम उस preview results के द्वारा हम अपने कारे को preview के रूप में देख सकते हैं फिर आता है finish finish जो हमने mail merge का कारे किया है वो mail merge का finish के द्वारा हम इस प्रिक्रिया को smart करते हैं तो overall हम इस mailing से यह सीखते हैं कि एक साथ विबिन लोगों को mail करना है अलग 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 तरीके से mail करना है तो हम इस option के द्वारा mailings के द्वारा इस menu के द्वारा हम विबिन mail कर सकते हैं अब बात करते हैं हम ms world review menu की review tab की review टेप के अंतरगत हम जिस page पर काम करते हैं जो हमने काम किया है उसको review करने के समंदित है मतलब उसको एक बार check करना जिसमें कोई mistake तो नहीं हुई है spelling mistake है या फिर उसमें कोई change up है या फिर कोई उसमें ठिस और समंदित को सूचना या फिर को समाना अर्थी सब्द यूज़ करना है और उसको protect करना है compare करना है किसी दूसरे पत्र से तो यह सब बातें review tab के अंतर ग करना comment करना tracking करना changes करना और protect करना और compare करना यह जो छे बाते हैं जो इसके अंतर कर छे इसके पागोते हैं तो सबसे पहला है proofing करना proofing मतलब उसको एक बार check करना है कि कोई grammatical ही problem तो उसमें नहीं है कोई mistake तो उसमें जैसे कोई spelling and grammar के समनित mistake हो या कोई ऐसा समानार्थी सब जिसको यूज किया उसके जिगर कोई दूसरा उचित सब्द या कोई word यूज करना हो तो यह proofing के अंतरगत किया जाता है उसको grammatically व्यक्रण रूप से उसको लेटर को चेक करना है इसके अलावा जो दूसरा option नहीं है वो comments का आता है किसी word document में उखलब कोई भी खास सब्द या सब्समूग के बारे में हम कुछ अथ्रिक लिकना चाते हैं कि यह word यहां का है और उसकी मतलब कोई छोटा जैसे अनेकार की सब्द हो तो उसके बारे में information देनी है तो हम comments के through दे सकते हैं tracking option होता है इसमें हम system के किसी user के साथ share कर सकते हैं तो मतलब हमारा जो page है वो जो जैसे पर हम काम कर रहे हैं वो हम किसी user के साथ में share कर सकते हैं और वो हम इसको देखकर उसमें परिवर्तन कर सकता है और परिवर्तन करके हमें वापस बेज सकता है तो tracking option के अंतरकत हम अपने क हमको किसी और से प्रूफिंग करवानी है किसी यूजर से प्रूफिंग करवानी है हम ट्रेकिंग के द्वारा हम उसको बेज सकते हैं और इसमें जो भी एडिट वो शब्द या वर्ड करता है उसके बारे में हमें सूचना मिल जाती है यहां मतलब इसे हम मल्टी कमांड यूजर सिस्टम भी कहते हैं मतलब इसे एक लेटर को बहुत सारे लोग क्यूज करें फिर उप्शन आता है चेंज़ का चेंज़ का इस्तेमाल डोकुमेंट में हुए चेंज़ को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने के काम आता है इस काम के लिए इसमें एक्सेप्ट और रिजेक्ट कमांड होती है एक्सेप्ट कमांड के द्वारा डोकुमेंट में हुए चेंज़ को एक्सेप्ट किया जाता है मतलब चेंज को डोकुमेंट में एड करना और reject command के द्वारा document में सामिल किया हुआ है उसको हटाना तो changes मतलब जो हम add कर रहे हैं उसको add करना और जो change कर रहे हैं उसको change करना इस command के द्वारा अगर यह command हम उसमें उप्योग में नहीं लाएंगे save करने के बाद तो वो save नहीं होगा या change नहीं होगा फिर आता compare हम एक हमारे पास एक प्रकार का document होता है उसका हमारे पास एक ही वर्जन होता है वही मतलब हम लेटर दूसरी प्रकार से हम लिखते हैं तो उन दोनों के बीच में अगर compare करना चाहते हैं तो compare इस command के द्रों हम कर सकते हैं और उसमें अंतर कितना है वो अंतर हम निकाल सकते हैं फिर आप है protect document प्रोटेक्ट डोक्यूमेंट के अंतरकत हम अपने document को protect कर सकते हैं हम उसके लिख प्रोटेक्ट बना सकते हैं और अपनी editing को submit कर सकते हैं हमारे letter को को कोई और edit ना करें तो हम protect document के द्वारा इस protect option के द्वारा हम document को protect कर सकते हैं उसका अलग से पासित बना सकते हैं और अगर कोई इसको देखना चाहे तो वो उसको edit नहीं कर सकता है only readable option इसमें लागू कर सकते हैं तो यह सब जो है review टेप के अंतरकत आता है हम बात करते हैं view tape की view tape के अंतरकत विभीन option होते हैं इंसर्ट टेप के अंतरकत को साथ group होते हैं इन्हें हम इसमें जो screen है इसमें देख सकते हैं pages, tables, illustration, link, header and footer, text और symbols इंसर्ट का basically काम कोई भी चीज किसी page में नई चीज जोडने के लिए किया जाता है और नई चीज कौन सी? pages जोडने के लिए table कोई add करनी है उसके लिए illustration देना है, links देना है कोई भी किसी भी website के समदित header and footer हमें तयार करना उसमें कोई भी headings डालनी है और text और symbol के समदित हम इसमें insert कर सकते हैं page में जिसमें हम काम कर रहे हैं तो इसमें जो page group जो सबसे पहले हमें दिख रहा है left side में pages उसमें cover page, blank page, break page तो इसके अंतरकत हम cover page किसी भी document के उपर काम कर रहे हैं तो उसका हम cover page लगा सकते हैं इसके through, blank page उसमें और नया चोड़ना है निचे की तरफ जिसमें आप काम करना है तो आप उसको blank page के through काम कर सकते हैं और break कर सकते है page को, हम ribbon page के टुकुडे कर सकते हैं एक बड़े page है एक बड़े page को छोटा करके उसको एक हाकरशक बना सकते हैं दूसरा आता है tables, tables के अंतरकत हम ribbon जो tables है उनको हम उसमें बना सकते हैं पेस्टेरिया में जो page होता है, page में table बना सकते हैं जिसमें जितनी भी लाइने हम जो row और column बनाना चाहें बना सकते हैं उसमें हम draw कर सकते हैं फिर आता है illustration, हमें कोई इसमें page डालना है, sorry picture डालना है कोई clip art डालनी है, कोई snapshot डालने है, smart art करना, कुछ art का काम करना है उसमें chart और webinar परकार के graphs हो डालनी है या फिर इसकोई screenshot लगाना है उसमें page में add करने के लिए तो हम illustration command के थू हम ये काम कर सकते हैं इसके अलावा जो हम links की बात करें तो उसमें कोई भी जो hyper links अगेरा होते हैं, जो website के हो सकते हैं या फिर किसी भी विशेवस्तु के जो links होते हैं वो भी इसमें हम इस links के थू एड़ कर सकते हैं bookmarks भी add कर सकते हैं और cross reference भी इसमें add कर सकते हैं साथ ही साथ हम विपिन जो header and footer जब हम page पे काम करते हैं तो उसका head जो उपर इक शत्र होता है और footer जो की निचे वाला शत्र होता है उनको हम insert करके वहां पर header footer में कोई भी हमारे जिस पर हम काम करें जिसके लिए काम करें उसका logo, photos या फिर अपना नाम, किसी और का नाम, किसी संस्तान का नाम आधी insert कर सकते हैं header footer के अंतरगत page को आकाशक बनाया जाता है और इसके अलावा page number भी हम इस page number के through उसमें डाल सकते हैं तो यह सब जो commands है